wind breaker की एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। लास्ट वीडियो तक हमने देखा था कि साकुरा के और न्यू फ्रेंड्स बन जाते हैं, जो कि उसी क्लास के टॉप फाइव स्ट्रॉन्गेस्ट में से दो थे। एंड आज की वीडियो में हम देखेंगे कि कौन इन सब में से इनकी क्लास का ग्रेट कैप्टन बनेगा। तो अगर आपने हमारी wind breaker सीरीज की पिछली वीडियोस अभी तक नहीं देखी है तो आप देख लीजिएगा, ताकि आगे आने वाली वीडियोज में आपका फ्लो बना रहे। सो अब बिना कोई टाइम गवाए let's start the video. Chapter की स्टार्टिंग में हम साकुरा को देखते हैं, जो अपनी क्लास में पहुंचकर सुओ और बाकी सबसे चिल्लाकर कहता है, अब ये ग्रेट कैप्टन है क्या चीज, और तुम सब ये बात मैसेज में क्यों कर रहे हो, जबकि हम ये बात आमने सामने भी तो कर सकते हैं। मित्सुकी कहता है, क्या यार चैट पर बात करना थोड़ा इजी नहीं लगता तुम्हें? फिर सुओ भी कहता है, मैंने रीड रिसिप्ट को देखा था तो मुझे पता था कि तुमने ये मैसेजेस देख लिए होंगे, बट I guess तुम न्यू हो चैटिंग में तो इसलिए तुम्हें ये थोड़ा वियर्ड लग रहा होगा, पर तुम चिंता मत करो, हम तो सिर्फ कैप्टन के बारे में बात कर रहे थे। तभी उनकी क्लास में तोमन टीम सेकंड ईयर के ग्रेट कैप्टन और वाइस कैप्टन एंट्री मारते हैं। उनको देख कर निरे तो फुल एक्साइटेड हो जाता है और बोलता है, वाओ ये तो फेमस सेकंड ईयर्स हैं, इनोमोतेसा, कुसुमीसा एंड काजीसा। दूसरी तरफ साकुरा को काजीसा थोड़ा वियर्ड सा लग रहा होता है। फिर वहीं इनोमोतो कहता है उन सबसे, हम हैं सेकंड ईयर्स के और हम ही लोग तुम्हें देखेंगे, जल्दी से अपना ग्रेट कैप्टन चूज करो इसी वक्त। ग्रेट कैप्टन तुम्हारी क्लास का हेड होगा, जो इस क्लास के बच्चों की देखभाल और उन्हें गाइड करेगा और इसी क्लास के सारे प्रॉब्लम्स और इश्यूज को भी वही सॉल्व करेगा। तुम खुद के लिए वोट या फिर अपनी क्लास के किसी बच्चे को रिकमेंड कर सकते हो। सो अब जल्दी करो और यहीं खत्म करो इसे। साकुरा को भी अब समझ आ जाता है। तभी उन्हीं के बीच सुओ अपना हाथ उठाकर कहता है, मुझे लगता है कि साकुरा को बनना चाहिए हमारे लीडर। ये सुनकर बाकी सब भी इस पर एग्री करते हैं। ताइगा सीधा कहता है, तुम में है वो दम साकुरा, और तुम रियल कूल भी हो। तभी साकुरा पैनिक होकर सुगिशिता की तरफ उंगली करते हुए कहता है, अबे ऐसे रोल के लिए तुम्हें नहीं लगता कि ये इंसान फिट होगा, ना कि मैं। सुगिशिता के तो मुंह पर ही लिखा होता है कि वो बिल्कुल not interested है। यही चीज सुओ भी कहता है। फिर साकुरा दोबारा कहता है, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं, ऊपर से मैं एक बाहर का आदमी भी हूं। वहीं उसके पीछे से एकदम से बाकी क्लास के लड़के भी बोलते हैं, अगर तुम आउटसाइडर हो भी तो उससे कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि तुम अब इधर ही के हो। प्लस तुमने और सुगिशिता ने मिलकर जूनियर हाई के बच्चे को बचाया था, है ना, एंड तुमने टोटली शिजुरिन के सेकंड कमांड को भी पेला था। और इसके अलावा मेन चीज ये है कि इस क्लास के थ्री स्ट्रॉन्गेस्ट लोग ने भी तुम्हें रिकमेंड करा है, सो इस पर अब हम कुछ नहीं कर सकते। सो भी कहता है, अगर तुम लीडर बनोगे तो मैं तुम्हारा वाइस कैप्टन बनूंगा, और रही बात दूसरे वाइस की तो निरे के बारे में क्या ख्याल है? एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इधर सभी लोग तुम्हें अपना लीडर मान चुके हैं, क्या अभी भी तुम सबको let down करोगे? तभी साकुरा अपने इनर थॉट्स में कहता है, बेसिकली ग्रेट कैप्टन होना मतलब तुम क्लास के टॉप पर हो, बट उसके अलावा भी कुछ है जो मुझे टॉप पर आने के बाद करना है। मैं हमेशा से अपने बलबूते पर ऊपर आना चाहता था और इसके अलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए था, पर जब से मेरी बात उमिया से हुई मुझे तब से लगता है कि मैं और तोमियामा सेम थे, इसके बावजूद भी ये मुझे चूज कर रहे हैं। तभी वहां पर काजी एकदम से चिल्ला कर कहता है, अबे कितना टाइम वेस्ट कर रहे हो वे, हमने तुम्हें इतनी बड़ी चीज चूज करने को नहीं कही है, जस्ट तुम्हें एक ग्रेट कैप्टन चूज करना है। इसके लिए क्या आप तुम एक पूरा साल लोगे चुनने में? वही सभी काजी की बड़बड़ से अपने कान बंद कर लेते हैं। कुसुमी तभी वहां आकर उसका हेडफोन नीचे कर देता है, जिससे उसकी आवाज थोड़ी अब धीरे हो जाती है और वो आगे कहता है, जल्दी करो यार, कितना टाइम लगाओगे डिसाइड करने में। काजी फिर एकदम से साकुरा पर उंगली रखकर कहता है, सुनो तुम, अब से तुम हो ग्रेट कैप्टन, चलो अब ये चीज यहीं पर खत्म होती है। साकुरा कहता है, अबे मेरे से बिना पूछे कैसे बोल सकते हो तुम? जिस पर काजी बोलता है, पूरी क्लास तुम्हें ही चुन रही है, तो अब ये फालतू बातें करना बंद कर, कोई तुमसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है कि तुम इस काम को परफेक्टली करो। साकुरा तभी एकदम से इनोमोतो सा से कहता है, अरे तुम हो ना अपनी क्लास के ग्रेट कैप्टन, तो तुम इसे कैसे डिसाइड करने दे रहे हो ये सब? जिस पर तभी हमें इनोमोतो सा से ये पता लगता है कि काजी ही ग्रेट कैप्टन है सेकंड ईयर का, और ये सुनकर साकुरा भी लाइक ये सही में? फिर इनोमोतो भी एकदम से कहता है, ऑल राइट, तो फैसला हो चुका है, तुम फर्स्ट ईयर का ग्रेट कैप्टन है साकुरा, तालियां बजाओ। ये सुनकर वहीं पर सब लोग तालियां और सीटी बजाने लग जाते हैं। आगे निरई, सुओ और बाकी सब उसे जमकर हौसला देते हैं कि अगर कोई गड़बड़ होगी तो वो उसके साथ है हमेशा संभालने के लिए। एंड अब इसी के साथ बहुत झमेलों के बाद ये सीन यहाँ पर खत्म होता है और हमारा ग्रेट कैप्टन है साकुरा। अब इसके आगे हम थोड़े नॉन इंपॉर्टेंट सीन्स को स्किप करेंगे, जिसमें नॉर्मली सेकेंड ईयर वाले यानी काजी और बाकी लोग साकुरा, निरई और सुओ को काम सिखाते हैं एज अ ग्रेट कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे करना है। तो इन चैप्टर्स में कुछ ज्यादा खास है नहीं, तो इसलिए हम इसे स्किप ही कर रहे हैं। आगे अब हम साकुरा को कोतोहा के कैफे पर देखते हैं, जहां पर कोतोहा को भी पता लग जाता है कि साकुरा ग्रेट कैप्टन बन चुका है, जिस पर वो खुश होकर कहती है, मुझे लगता है कि ये चीज बहुत सही है। तभी साकुरा एकदम से कहता है, कद्दू सही बात है, ऐसे लीडर बनकर क्या करना जिसे कुछ पता ही ना हो कि आगे करना क्या है। कोतोहा वापस कहती है, हे भगवान, तुम हमेशा से ही ऐसे ही हो, तुम्हें अपनी क्लास के सारे बच्चों के चेहरे और नाम तो पता ही होंगे ना। जिस पर साकुरा को ये भी नहीं पता होता है। इस पर कोतोहा उस पर बहुत हंसती है और आगे कहती है, किसी का नाम जानना तो तुम कर ही सकते हो, अगर तुम सामने वाले को उसके नाम से एड्रेस करोगे तो इससे सामने वाले को अच्छा लगता है कि तुम उसे जैसा वो है वैसे ही उसे एक्सेप्ट कर रहे हो। तभी इस बात को ध्यान में रखते हुए साकुरा वो अपनी क्लास में आकर सब बच्चों के नाम याद करने की कोशिश करने लग जाता है, जिसमें ऑब्वियसली वो बहुत चिढ़ता है शुरू में। ऑब्वियसली यार इतने बच्चों का नाम याद रखना थोड़ा टफ तो होगा ही। इसी में उसकी हेल्प निरई कर रहा होता है और बाकी सब उसकी फिरकी ले रहे होते हैं। पूरा होने के बीच तभी अचानक से तेंजाई को देखता है जो बहुत टेंस लग रहा होता है। अचानक से वहीं तेंजाई को उसे देख लेता है और फटाफट वहां से बाहर भाग जाता है। ये चीज साकुरा को खटकती है कि तभी उनके ऊपर स्पीकर से उन्हें में अनाउंसमेंट देते हुए कहता है, सभी फर्स्ट और सेकंड ईयर के ग्रेड कैप्टन्स और वाइस कैप्टन्स रूफ टॉप पर हाजिर हो। इसी के बाद वो अब ऊपर चले आते हैं, जहां उन्हें बहुत सारे लोग दिखते हैं जो अपनी अपनी क्लास के ग्रेड कैप्टन हैं। वहीं पर उन्हें काजी और भी मिल जाते हैं। अब यहीं पर दिक्कत ये आती है कि पहले तो साकुरा को अपनी क्लास के सारे बच्चों को मेमोराइज रखना था एंड इसके साथ साथ अब उसे यहाँ पर जितने लोग हैं उनका भी रखना पड़ेगा। उसे ऐसा टेंशन में देखने रही उससे कहता है, तुम टेंशन मत लो यार, अगर तुम किसी को भी भूल जाओगे तो मैं तुम्हें उनके बारे में बता दूंगा। तभी निरई एक एक करके उन सभी का नाम बताना स्टार्ट ही करता है कि साकुरा उससे कहता है, एक सेकंड रुक भाई, तुझे क्या सारे ग्रेट कैप्टन के नाम याद हैं?
जिस पर निरई कहता है वेल मुझे तो स्कूल के सारे बच्चों के नाम और उनके चेहरे याद हैं। ये सुनकर सुओ और साकुरा दोनों शौक। निरई वापस बोलता है देखो मैं जानता हूँ जब बात लड़ाई की आए तो उसमें मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, बट मेरे पास इजीली दूसरों के नाम और उनके चेहरे याद रखने का टैलेंट है और इसलिए मैंने सोचा है कि क्यों ना मैं सबको याद करके फ्यूरिन में साकुरा के लिए लाइफ थोड़ी ईजी कर दूं। एंड मैंने ये भी डिसाइड करा है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा टॉप पर आने के लिए। सुओ तो सीधा निरे को अमेजिंग ही कहता है इतना सब कुछ याद रखने के लिए। फिर वो तभी अपना भी बताता है कि वो नेगोशिएशंस को हैंडल करेगा, मत, मतलब अपोनेंट को अपनी रिक्वेस्ट मनवाने के लिए उनसे नेगोशिएट करेगा। उन दोनों को ऐसा देख साकुरा को थोड़ा अब हल्का सा महसूस होता है और वो शर्माते हुए मुड़कर कहता है ठीक है मैं ये चीजें तुम पर छोड़ता हूँ नीरो और सुओ। तभी वहाँ पीछे से उमेवे भी आ जाता है एंड फाइनली अब हमें उसके साथ बाकी तीन किंग भी दिखते हैं फ्यूरिन के अपने अपने एडवाइजर के साथ। के आते ही वहाँ पर सब लोग सावधान वाली पोजीशन में आ जाते हैं। दूसरी तरफ निरे बिल्कुल पैनिक हो रखा होता है फ्यूरिन के बाकी किंग्स को देखकर, जो कि है हेड ऑफ जीको की टीम सुबाकी नोसा, हेड ऑफ कोमो की टीम मिसोकी सा, हेड ऑफ जोजो टीम मोमोसे सा एंड फाइनली हमारी टोमन टीम के लीडर हिरागी सा। ये सारे ही कोर मेंबर्स हैं बोफ्यूरिन के। अब यही ओमेमिया सबको बोलता है तुम सबका शुक्रिया यहाँ पर आने के लिए, सो दिस इज इट. हाँ तुम ही हो जो आप बोफ्यूरिन को लीड करोगे। इसको स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूँ कि तुम एक चीज जान लो, खैर वो तुमने अभी तक नोटिस भी कर ली होगी यहाँ पर, जो कि है कि मैंने बहुत सारे पौधे उगाए हैं थैंक्स टू शुगिशिता जिसने इस पर मेरी हेल्प करी। जल्दी ही हम बहुत सारे वेजीज उगाएंगे, तो समर बारबेक्यू के लिए तैयार रहना सब। तभी हिरागी उससे कहता है उमेमिया क्या सही में तुम्हें ये चीज लानी थी बीच में, वो भी अभी? जिस पर उमेमिया सर खुजाते हुए उन सबके सामने सर झुकाकर कहता है थैंक यू और मुझे तुम सब पर भरोसा है। देयर इज अ लिमिट कि मैं कितना अकेला कर पाऊं, ये एब्सोल्युटली इम्पॉसिबल है मेरे लिए कि मैं इस स्कूल के हर बच्चे पर नजर रख पाऊं, इसलिए मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए। मैं चाहता हूं कि तुम अपने दोस्तों को देखो और उनकी हेल्प करो। I am counting on you guys. ये सुनकर सभी लोग तेज से यस सर कहते हैं। चलो फिर अब अपनी टीम के साथ जमा होकर उन्हें अच्छे से जानो। तभी टोमन वाले एक दूसरे को मस्ती मजाक में जान ही रहे होते हैं कि उमेमिया वापस उनके पास आकर साकुरा को देखकर कहता है सो टोमन फर्स्ट ईयर के ग्रेड कैप्टन तुम ही हो साकुरा, तुम्हारे साथ काम कर कर मुझे अच्छा लगेगा। एंड यही सेम चीज सुओ और नियो तुम दोनों के लिए भी, मुझे तुम दोनों पर भी भरोसा है। बट अगर तुम लोग कभी किसी प्रॉब्लम में फंस जाओ तो अपने सेम्पाइस के पास आना और उसके बाद हम संभाल लेंगे, हम तुम्हारे बड़े भाई जैसे ही हैं। सुनकर वो तीनों अंदर से बहुत खुश होते हैं। इसी के साथ अब ये मीटिंग खत्म होती है और सभी अपनी अपनी क्लास में वापस आ जाते हैं, जहां पर क्लास वन में निरे सबको सब कुछ बताने लग जाता है जो जो छत पर हुआ था। पर तभी दूसरी तरफ साकुरा तीन बच्चों को नोटिस करता है जो आपस में एंजाई के बारे में ही बात कर रहे होते हैं कि कैसे वो आजकल स्ट्रेंज एक्ट कर रहा है और हमेशा पिटा हुआ ही मिलता है चोटों के साथ, और जब उससे पूछो इस बारे में तो वो कभी कुछ नहीं बताता। फिर ये नोटिस करने के बाद साकुरा के दिमाग में वही ओमेमिया की बातें आती हैं कि वो चाहते थे कि ग्रेड कैप्टन्स अपनी क्लास के बच्चों की हेल्प करे, बस इसी सस्पेंस के साथ आज की हमारी वीडियो यहीं पर एंड होती है। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आखिर तेंजाई को हुआ क्या है और शायद हमें न्यू गैंग फाइट का आगाज भी देखने को मिले नेक्स्ट वीडियो में ही। सो, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर भी for more such content. And हम मिलते हैं आपसे एक और नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।